जय काल भैरव, जय घोरा। मैं तांत्रिक दैत्य आप सबका इस नई वीडियो में स्वागत करता हूं। आज मैं आपको एक ऐसी सिद्धि के बारे में बताऊंगा, यदि यह सिद्धि आप प्राप्त कर लेते हैं तो आप किसी भी व्यक्ति के ऊपर वशीकरण कर सकते हैं। वशीकरण करने के लिए इंटरनेट पर हज़ारों वीडियो हैं, परंतु कितनी वीडियो सत्य हैं, कितनी वीडियो से काम होता है, कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आपने बहुत सारी वीडियो देखी होंगी जिसमें अलग-अलग प्रकार के उपाय अर्थात टोटके बताए जाते हैं, परंतु क्या वह काम करते हैं ये आप भली भांति जानते हैं। देखिए, ऐसा है, आसानी से कोई भी चीज़ प्राप्त नहीं होती और आसानी से, सरलता से आप कुछ भी नहीं कर सकते। कष्ट उठाना पड़ता है। यदि कुछ भी आदमी को प्राप्त करना हो अपने जीवन में, मेहनत करता है तभी जाकर उसे फल मिलता है। आज मैं आपको एक ऐसी तामसिक सिद्धि के बारे में बताऊंगा, यदि यह सिद्धि आप प्राप्त कर लें तो निश्चित रूप से आप किसी भी व्यक्ति के ऊपर वशीकरण कर सकते हैं। कैसे किया जाता है वशीकरण? वशीकरण करना इतना सरल नहीं है। जब तक किसी व्यक्ति के पास यह सिद्धि ना हो, वह व्यक्ति वशीकरण नहीं कर सकता। सिद्धि कई प्रकार की होती है, अर्थात सात्विक, राजविक और तामसिक। सात्विक सिद्धि भगवान परमात्मा अर्थात जैसे महादेव, माँ लक्ष्मी, माँ दुर्गा, देवी देवता इत्यादि के लिए जो सिद्धि प्राप्त आदमी करता है वो होती है सात्विक सिद्धि। अर्थात जो अपनी मनोकामना प्राप्त करने के लिए, अर्थात अप, अपने भले के लिए, अपने व्यापार के लिए, धन के लिए, पैसे के लिए ऐसी कोई सिद्धि करता है, उसे कहते हैं राजविक सिद्धि, ठीक है। और यदि कोई व्यक्ति बुरा काम करता है, इसे बुरा नहीं कह सकते, अर्थात अपना कोई लोभ सिद्ध करना चाहता है या कोई काम करना चाहता है या किसी को प्राप्त करना चाहता है और वो धर्म नहीं है, अधर्म है या गलत तरीके से किसी भी चीज़ को प्राप्त करना चाहता है, तो उसे कहते हैं तामसिक सिद्धि। तामसिक सिद्धि उसे कहा जाता है। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ यह सिद्धि कौन सी है। स्वयंभू पताल देवी सिद्धि इसे कहा जाता है, स्वयंभू पताल देवी सिद्धि। ये एक देवी है जिसे भू पताल देवी कहा जाता है। ये पताल में निवास करती है, अर्थात पाताल में निवास करती है। ये किसकी बेटी है? ये हमारे त्रिकालदर्शी देव ब्रह्मा की पुत्री है और इनका एक पुत्र था जिसका नाम था स्वयंभू, और एक पुत्री थी जिसे कहा जाता था स्वयंभू पताल देवी। एक पुत्र एक पुत्री, अर्थात पुत्र का जो है महादेव द्वारा वध कर दिया गया, परंतु यह देवी अब तक जीवित है और अर्थात पाताल में निवास करती है। यह एक ऐसी शक्ति है, यह एक तामसिक सिद्धि कहलाई जाती है। यदि इस सिद्धि को कोई व्यक्ति प्राप्त कर लेता है और ये देवी बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाती है। इसकी सिद्धि कोई इतनी कठिन सिद्धि नहीं है, जैसे सभी सिद्धियां की जाती हैं इसी प्रकार यह भी सिद्धि प्राप्त की जाती है।
इसकी साधना किस प्रकार करनी है, उसके क्या नियम हैं, ये सब मैं आपको बताऊंगा। परंतु मंत्र मैं उसी व्यक्ति को बताऊंगा जो व्यक्ति मुझसे सीखना चाहता है या मेरे पास आएगा और मुझे लगेगा यह व्यक्ति यह साधना कर सकता है, ये सिद्धि प्राप्त कर सकता है, इसके बाद इस सिद्धि का जो है गलत प्रयोग नहीं करेगा, उसी को ही मैं ये मंत्र दूंगा। पूरे इंटरनेट पर, पूरे गूगल पर कहीं भी जाके ढूंढ लेना। यदि इस देवी की सिद्धि के बारे में किसी को ज्ञान हो तो मैं मान लूँगा तुम्हारी बात कि हाँ भैया ज्ञान है, या इस देवी का मंत्र कोई तुम्हें दे दे तो। मैंने अपने गुरु के पास पंद्रह साल रहकर तपस्या की है और मेरे गुरु ने ऐसी ऐसी सिद्धियों के बारे में मुझे ज्ञान दिया है, ऐसी ऐसी सिद्धियां मुझसे कराई हैं जो सिद्धियां मेरे पास हैं। वो सिद्धियां किस प्रकार की जाती हैं, बस ये है कि मैं बस सिखा रहा हूँ। मेरे पास सीखने के लिए बहुत सारे साधक आते हैं, मिलते भी हैं, ठीक है, फ़ोन पर भी जुड़ते हैं और अपनी अपनी साधनाएं। कुछ साधक ऐसे हैं जो अपने घर पे बैठे हैं और मुझसे सिद्धि ले लेते हैं, मैं उन्हें मार्ग बताता हूँ, ठीक है, और मंत्र देता हूँ। इस वचन पर मैं मंत्र देता हूँ कि मैं जो मंत्र दे रहा हूँ वो आगे नहीं देंगे, अर्थात सिद्धि प्राप्त करने के बाद जो भी उनके कार्य हैं वो अपने कार्यों को सिद्ध करेंगे, अर्थात यह मंत्र किसी को नहीं देंगे। ये मैं वचन ले लेता हूँ। यदि मेरा साधक आगे मेरा मंत्र किसी को दे देता है बिना मेरी आज्ञा के, तो याद रखना उसकी सिद्धि अर्थात खंडित हो जाती है। ये एक प्रकार का श्राप है। यदि गुरु की आज्ञा के बिना तुम गुरु का मंत्र आगे किसी को दे दोगे तो तुम्हारी सिद्धि खंडित हो जाएगी। तो तुम अगर ये सिद्धि करना चाहते हो तो इसे प्राप्त करो और अपना जो भी कार्य करना चाहते हो उसे सिद्ध करो। मैं नहीं कहूँगा ये सिद्धि प्राप्त करने के बाद आप किसी को भी अपने वश में करें और उसके साथ कुछ गलत करें। जीवन में जो भी धर्म है वही करें। यदि किसी से प्रेम करते हैं, ठीक है, या मान लो कोई धर्मपत्नी है किसी की, कोई पति है, उनके बीच में किसी प्रकार की लड़ाई झगड़ा है, उनके उनके बीच में प्रेम पैदा करना है, ठीक है, उनकी लड़ाई झगड़ा ख़त्म करना है, उस स्थिति में भी इस सिद्धि का प्रयोग किया जाता है। तो ये सिद्धि किस प्रकार करनी है? स्वयंभू पताल देवी सिद्धि अभी कैसे करनी है, इसके क्या नियम है? ये एक तामसिक सिद्धि है। इसे प्राप्त करने के लिए रात्रि में एक या डेढ़ बजे इसकी साधना होती है और एक या डेढ़ बजे या बारह बजे के बाद आप इसकी साधना शुरू कर सकते हैं। साधना का स्थान ना तो कोई शमशान होता है, कोई भी ऐसा स्थान, मान लो कोई ज़मीन है, कोई सपाट ज़मीन हो, कोई खेत हो, उसके अंदर गड्ढा खोदा जाता है, यानी कि एक या दो फुट का गड्ढा खोदने के बाद ही उस वहाँ पर स्थान लिया जाता है, वहाँ पर बैठा जाता है। वहाँ बैठने के बाद इसकी साधना की जाती है। जो मंत्र मैं दूंगा वह मंत्र किस तरह पढ़ना है, कितनी तीव्रता से पढ़ना है, मैंने पहले भी कई वीडियो में बताया है मंत्र कैसे पढ़ा जाता है, ठीक है। सौ से अधिक और तीन सौ से ज़्यादा से ज़्यादा तीन सौ बार, उससे कम तो सौ से कम नहीं पढ़ सकते, इससे अधिक ही पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो मंत्र कैसे पढ़ना है, और क्या क्या इसमें सामग्री लगेगी? इसके अंदर सामग्री कोई ज़्यादा महंगी सामग्री नहीं लगती, ठीक है। ये साधना कितने दिन तक चलती है, अर्थात ये साधना ज़्यादा से ज़्यादा सोलह या सत्रह दिन तक चलती है और ये साधना महीनों की साधना नहीं है। इस सिद्धि को आप सत्रहवें अट्ठारहवें दिन तक प्राप्त कर लेते हैं। चल सोलह या सत्रह या अट्ठारहवां दिन, अधिक से अधिक अट्ठारहवें दिन तक ये सिद्धि मिल जाती है किसी भी व्यक्ति को। अब इसका एक नियम बता देता हूँ, इस साधना को किस प्रकार करना है। इस साधना को यदि कोई व्यक्ति करना चाहता है तो इसमें क्या-क्या सामग्री लगेगी और किस प्रकार इस साधना को करना है। इस साधना को करने के लिए कोई भी एकांत स्थान चाहिए, जंगल हो, खेत हो या कोई भी ऐसा स्थान हो जहाँ पे कोई आता जाता ना हो। एक सपाट ज़मीन देख लें, उस ज़मीन में एक या दो फुट का गड्ढा खोद लें, उस गड्ढे को साफ़ कर लें, उस गड्ढे के अंदर बैठ जाएं। बैठने के बाद अपने मंत्र को पढ़ना शुरू कर लें, ठीक है। और जब भी आप साधना करने जाएं तो क्या-क्या सामग्री इसमें ले जानी है। इसके अंदर दो बत्ती या अगरबत्ती, कपूर, ठीक है, और सात तरह के फूल। इसके अंदर सात तरह के फूल चाहिए अलग-अलग, यानी कि सात प्रकार के पुष्प आपको चाहिए जो साधना में प्रयोग होंगे। उन्हें सामने रख लें सातों पुष्पों को, ठीक है। इस देवी का ध्यान करें, ठीक है। इस देवी का जो मंत्र मैं तुम्हें दूंगा वह मंत्र पढ़ें तीव्रता से, ठीक है, क्योंकि एक तामसिक सिद्धि है। इसके अंदर मीठा ले जाना, यानी कि मीठा कैसा, जो देसी घी का बना हुआ मीठा, हलवा हो, मिठाई हो, लेकिन शुद्ध देसी घी की बनी हुई हो। या तो तुम्हें घर पे खुद ही बनानी पड़ेगी, जो ले जानी पड़ेगी। प्रति रात्रि रात को एक या दो बजे आप इस साधना को कर सकते हैं, और या बारह बजे के बाद किसी भी समय से कर सकते हैं, पर ये एक या दो बजे से शुरू कर सकते हैं। एक डेढ़ घंटे ये साधना चलती है, ठीक है। सामने जो कपूर रखा है उसे जला दें, ठीक है। कपूर सामने जला दें, पुष्पों को सामने रख दें, धूपबत्ती जला दें। उसके बाद जो है देवी का आह्वान करना शुरू कर दें और मंत्र पढ़ना शुरू कर दें। मिठाई सामने रख दें। ये जो मिठाई होती है ये इस देवी का भोग होता है। तो जब ये सिद्धि आपकी, आपको ये सिद्धि प्राप्त हो जाएगी, उसके बाद सत्रहवें अठारहवें दिन देवी आपको दर्शन देगी, तो समझ लो आपको सिद्धि मिल गई। साधना पूरी होगी आपकी सोलहवें दिन या सत्रहवें दिन या अधिक से अधिक अट्ठारहवें दिन। तो अब मैं आप सबसे आज्ञा लेता हूँ। यदि किसी प्रकार की कोई भी जानकारी आपको लेनी हो तो मुझसे फ़ोन कर सकते हैं, मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। मैं साधना की जानकारी अर्थात पूरी जानकारी तो मैंने यहाँ नहीं दी है, ठीक है, लेकिन जिसे भी मंत्र चाहिए मंत्र मैं उसे ही दूंगा जो सच में साधना करना चाहता है, जो सच में सिद्धि प्राप्त करना चाहता है, ठीक है। मैं तांत्रिक दैत्य अब आप सबसे आज्ञा लेता हूँ। जय काल भैरव, जय गोरा।